दुनिया के नंबर एक पहलवान और भारत की माटी के लाल बजरंग पूनिया ने 6 मई को मेडिसन स्क्वाइर गार्डन में फाइट कर एक अनोखा मुकाम हासिल कर लिया है हाला कि बजरंग को खेलों का मक्का कहे जाने वाले मैदान पर यूएस चैंपियन यानी से हार का सामना करना पड़ा लेकिन इस मैदान पर कदम रखते ही उन्होंने भी इतिहास के पन्नों में खुद का नाम दर्ज करा दिया अमेरिकी कुष्टी संग ने बजरंग को मैडिसन स्क्वाइर गार्डन में लड़ने के लिए खास तोर पर इन्वाइट किया था इस मुकाबले को ग्रेपल एड दि गार्डन बीट दी स्ट्रीट्स नाम दिया गया था यह टूनमेंट नौ साल से रेसलिंग में काफी बड़ा इवेंट बन चुका है अगर आप खेलों की दुनिया में दिल्चस्पी रखते हैं और बास्केट बॉल के दिवाने हैं तो MSG यानि मैडिसन स्क्वाइर गार्डन को जरूर जानते होंगे मैडिसन स्क्वाइर गार्डन एक ऐसा खेल का मैडान है जो दुनिया भर के कई बहतरीन मुकाबलों के साथ धेरो रंगा-रंग कारेक्रम का गवा रहा है मैडिसन स्क्वाइर गार्डन का नाम अमेरिका के चौथे राष्टपती जेम्स मैडिसन के नाम पर पड़ा शुरुआत में मैडिसन स्क्वाइर गार्डन के दो वेन्यू थे इसके बाद तीसरा मैडिसन स्क्वाइर गार्डन न्यू यॉर्क के आठमे एवन्यू स्ट्रीट पर खोला गया Madison Square Garden दुनिया में प्रिसले, जैक्सन, एन्रिके, ब्रिटनी स्पियर्स, मडोना, सर एल्टन जॉन जैसे कई महान आर्टिस्ट्स के कॉंसर्ट्स का गवाह बन चुका है Madison Square Garden अमेरिका के मैनहटन के सेंटर में स्थित है साल 2014 में Square Garden में PM मोदी के भाषण ने खूब सूर्खियां बटो रही थी PM मोदी के भाषण के अलावा Madison Square Garden भी कई एतिहासिक मुकाबलों का साक्षी रहा है इस मैदान पर सदी का सबसे बड़ा मुकाबला 8 मार्च 1971 को दुनिया के सबसे बहतर मुक्केबाज मुहमद अली और जो फ्रेजियर के बीच हुआ था इसके अलावा Madison Square Garden पर रोजर फ्रेडर नोवाक जोको विच जैसी कई हस्तियों के मैच भी हो चुके है साल 1989 में पोप जॉन पॉल दितियों ने यहीं से अपना विश्व प्रसिद्ध भाशन दिया था 2001 में माइकल जैक्सन ने यहां शो किया था जबकि पुराना Madison Square Garden पॉप बैंड बीटल्स के शो के लिए चर्चित रहा है प्रसिद अमेरिकी सिंगर एल्विस प्रिसले ने 1972 में यहां लगातार चार हाउस फुल परफॉर्मेंस दी थी इस फेमस मैदान में परफॉर्म करना हर कलाकार, खिलाडी और नेता का सपना होता है लगभग 20,000 की ख्षमता वाले इस स्टेडियम को दुनिया के सबसे महंगे और लोगप्री वेन्यू के रूप में जाना जाता है HS News के लिए प्यूस जैजान की रिपोर्ट